जी अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। Second year computer science most important short and long question, ठीक है, ये मैंने आ, आप लोगों के लिए राइट डाउन किए हैं। Unit number one, describe the data multiplications. तो डाटा मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, इसकी डेफिनेशन आ, आनी है। What is the field, ठीक है, ये क्या है, इसकी डेफिनेशन आप लोगों ने कर लेनी। पहले चैप्टर के अंदर जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन है वो बता रहा हूँ। Define the file with example, file क्या है और एग्जांपल बताएं। डिफाइन द प्रोग्राम, ठीक है, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोग्राम की जो फाइल्स हैं वो लिखें। आगे लिखा हुआ है कि difference between the data and information, data क्या है और इंफॉर्मेशन क्या है, ये आप लोगों ने लिखें, ठीक है। डिफाइन द डाटा प्रोसेसिंग, इसकी डेफिनेशन आ सकती है। उसके बाद name of the two function जो है डी बी एम एस, यानी कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, ये लिखने हैं। उसके बाद यूनिट नंबर टू है दी प्रॉपर्टी लिखनी है रिलेशन की। उसके बाद इंडेक्स लिखना है, डिफाइन द फॉर की लिखना है, उसके बाद डिफाइन द की लिखना है, उसके बाद डिफाइन डाटा एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है, डिफाइन टेबल एंड रिलेशन। उसके बाद आप लोगों ने रिलेशन, ठीक है, डेटाबेस क्या होती है, what is the entity and the E R D क्या होता है, who is user and and user, ठीक है, वो ये क्या होता है। और उसके बाद आपने लिखना है what is the purpose of the using views. तो ये चैप्टर नंबर टू था। अब चैप्टर नंबर थ्री है डिफाइन द एट्रीब्यूट्स, ठीक है, डिफाइन द डाटा मॉडलिंग क्या होता है। उसके बाद define purpose of the define the purpose of the diagram, उसके बारे में अब मैं uh, जो है कि रीडिंग नहीं करूँगा, ऐसे ही मतलब अपडेट करता रहूँगा, क्योंकि पाँच मिनट के अंदर अंदर मैंने ये चीज़ें ख़त्म करनी है। शॉर्ट, बिल्कुल शॉर्ट करना है। तो ठीक है, ये यूनिट नंबर पाँच है, इसकी जो शॉर्ट क्वेश्चन है ये आप लोग लिख लें, ठीक है, अपने पेपर पे, और इसको नोट कर लें, ठीक है। ये यूनिट नंबर सिक्स के भी कुछ क्वेश्चन है, रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने निकाल के हाईलाइट करके आप लोगों को दे दिए। यूनिट नंबर छः के अंदर ये की वाला चैप्टर है, प्राइमरी की क्या होती है, इसकी डेफिनेशन आ सकती है, डिग्री ऑफ द रिलेशन जो इंपॉर्टेंस, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये भी इंपॉर्टेंट्स है। उसके बाद सब फॉर्म क्या होती हैं, इंतहाई इंपॉर्टेंट्स, कॉलम क्या होता है, इंतहाई importance, desk of the message box इंतहाई इंपॉर्टेंट। उसके बाद कोड विंडो क्या होती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके बाद जो इवन ऑफ द कीबोर्ड, इस ये भी इंतहाई का क्वेश्चन है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसके बाद चैप्टर नंबर एट है, इसको हम डिस्कस करते हैं।
डिफाइन द प्रोग्राम, ये इसमें से बड़े क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, डिफाइन प्रोग्राम जो है ये करना है, और उसके बाद cases of the C language, ठीक है, वो बताना है। यानी कि डिफाइन प्रोग्राम की भी तारीफ़ याद करनी है, डिफाइन प्रोग्रामिंग की भी करनी है। व्हाट इज़ प्रोग्रामर क्या होता है, प्रोग्राम बनाने वाला प्रोग्रामर होता है। Define the between the logic error and syntax error, very important question. What is header file, what is compiler, assemblers, very important questions. ये सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं वेरी इंपॉर्टेंट्स है, ये आप लोगों के लिए बेहतरीन सोल्यूशन है और ये आप लोग लिखना है। चैप्टर नंबर नाइन जो है ये भी आप लोगों ने अच्छी तरह याद करना है और पढ़ना है। लास्ट ये वीडियो थोड़ी सी गौर देख लें अच्छी तरह। लास्ट पे इंशाल्लाह मैं आप लोगों को अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगा और ये फ़ाइल भी आप लोगों को सेंड कर दूंगा। आप व्हाट्सअप पे आके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और ये फ़ाइल मुझसे ले लें, ठीक है। यूनिट नंबर ट्वेल्व है और इसके अंदर व्हाट इज़ लूप क्या है, लूप की डेफिनेशन आगे लिखा हुआ है, लूप क्या है, और उसके बाद write the syntax of loop, very important, write the syntax of the do while loop, very important. Chapter number three, ठीक है, और इसको देखते हैं क्या है कि इसके अंदर कॉल फंक्शन क्या होता है, ये सारी की सारी बातें आपने याद लिखनी है। और life time of the actual variable क्या होता है, इसको यूनिट नंबर आपका फोर्टीन है इसको, तो इसके अंदर क्या है कि आपने जो है कि बाइनरी सिंटैक्स के बारे में बताना है। तो बाइनरी सिस्टम क्या होता है, सिंटैक्स फाइल क्या होता है, फाइल लॉस्ट क्या होता है। अब long question, very important long question, what is the modelling, what is the, ये सारी जो इसकी मॉडलिंग की डिटेल करनी है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका हो गया ये वन और क्वेश्चन नंबर टू हो गया, देख लें मैंने वन वन ही लगाया हुआ है, ठीक है। और एम एस एक्सेस के बारे में आपने टाइप्स वेरिएबल्स की लिखनी है और लिखना डिफाइन द क्यूरी क्या होती है, एक्सप्लेन द यूज़र, इसको कैसे एक्सप्लेन किया जा सकता है, और एग्जांपल दें। यूनिट नंबर सिक्स के अंदर ये क्वेश्चन जो कि मौजूद है, आगे क्वेश्चन नंबर फिर आ गया है, ठीक है, लॉन्ग है। और यूनिट नंबर सिक्स के अंदर आ, लिखना क्या है कि discuss different method of the जो आपके मॉडिफाइंग हैं और इसका table unit number six. Next question जो आपका लॉन्ग है यूनिट नंबर एट से उठाया गया है, ठीक है। तो write the writing a programs types of error, एक प्रोग्राम लिखें और उसके अंदर जो एरर हैं उनको डिक्लेयर करें, ठीक है। और लास्ट पे how to the create editor क्या होता है इसके बारे में आपने डिस्कस करना है। तो by R J Ray Afzal, WhatsApp zero three zero one six eight one double two double nine. Channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और मेरे पास आ जाएं और ये फ़ाइल आप हासिल कर सकते हैं। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगी है सब्सक्राइब लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।